सभी को नमस्कार। अमरूद एक छोटा सा फल है जिसे कार्टिनॉइड और पॉलीफिनॉल्स और विटामिन सी, आयरन, कैल्शियम और पोटेशियम जैसे फाइटोकेमिकल्स से भरपूर अफ्लाटॉक्सिन्स कहा जाता है, जिसकी चर्चा आज होने वाली है। हम अमरूद से अमरूद की प्रोसेसिंग देख सकते हैं। इसलिए शुरू में फलों को बबल वॉशर में धोया जाता है, जिससे बुलबुले फलों की सतह से गंदगी को हटाते हैं। कभी-कभी धोने वाले पानी में क्लोरीन मिलाया जाता है। फलों को धोने के बाद इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर दिए जाते हैं। इसके बाद इन टुकड़ों को स्क्रू टाइप पल्पर में डाला जाता है, जहां आपको अमरूद का गूदा मिलता है। पल्पिंग मशीन में फिनिशर का उपयोग करके हम छिलके और बीज को निकालते हैं। इस रस का प्रयोग आगे की प्रोसेसिंग जैसे आरटीएस पेय के लिए किया जाता है, जो कि एक अप्रभावित पेय है। आप उस रस को देख सकते हैं जो स्क्रू पल्पर से उत्पन्न हो रहा है। इसके साथ ही हम चीनी की चाशनी तैयार करते हैं। चीनी की आवश्यक मात्रा गर्म पानी में घोली जाती है और फिर इसे छानकर रस या पल्प के साथ मिक्सिंग टैंक में मिक्स किया जाता है। चीनी में किसी भी अवांछित सामग्री या राख कणों को हटाने के लिए फिल्टर प्रेस का उपयोग करके वोट को फिल्टर किया जाता है। मिक्सिंग टैंक में मिश्रण का तापमान होमोजेनाइजेशन करने के लिए बढ़ाया जाता है। होमोजेनाइजेशन किसी भी फल के पल्प और चाशनी के मिश्रण को एक समान करने के लिए 2000 पीएसआई दबाव पर एक छोटी छन्नी में से पास किया जाता है, जिसके बाद रस को पाश्चराइज करने के लिए इसे यूएचटी स्टेरिलाइजर के बैलेंस टैंक में ले जाया जाता है और फिर पाश्चराइज्ड रस को फिलिंग सेक्शन में लिया जाता है। भरने से पहले बोतलों को धोया जाता है और फिर सुखाकर फिलिंग सेक्शन पहुंचाया जाता है। फिलिंग सेक्शन में वॉल्यूमेट्रिक फिलिंग डेढ़ से ढाई सेंटीमीटर के हेड स्पेस को छोड़कर की जाती है, जिसके बाद बोतलों को ढक्कन लगाया जाता है और फिर ठंडा करके स्टोर किया जाता है। कॉर्क स्वचालित रूप से बोतलों पर रखा जाता है और कॉर्किंग की जाती है, इसलिए कॉर्किंग के बाद बोतलों को ठंडा करके स्टोर किया जाता है। इस प्रकार हम अमरूद का नेक्टर निर्माण होता देखते हैं। धन्यवाद।